नमस्कार दोस्तों, प्रणाम, जय हिंद। स्वागत है आपका हमारे बड़े भैया गुड्डू राज जी के पास। आज हम इनके स्टूडियो में आए हुए हैं दोस्तों। इनका स्टूडियो है GDR FILMS। यहाँ से ये बहुत ही अच्छे अच्छे गाने तैयार करते हैं। आज हम आपको रिव्यू दिखाएंगे इनके स्टूडियो का। बहुत ही मस्त स्टूडियो बनाया हुआ है इन्होंने। ये भैया कौन जगह है अपन, की नाम है?
मोरसंड बहादुरपुर चौक पर पड़ता है, ठीक है, चौक के थोड़ा अंदर पड़ता है।
हाँ,
और देख सकते
देखा भैया, बहुत ज़बरदस्त स्टूडियो है। और एक बहुत ही ख़ास बात है और बहुत ही मज़ेदार बात ये है दोस्तों कि हमारे जो गुड्डू भैया हैं ये नए कलाकारों के भरपूर सपोर्ट करते हैं। भरपूर बोल तो ऐसे ऐसे कलाकार यहाँ पे आके गा के जाते हैं जिनके पास पैसा हो या ना हो, ये कहते हैं कि आपके पास टैलेंट है तो आइए हमारे पास गाइए और अपना नाम कमाइए। इतना अच्छा व्यक्तिगत सोच है इनका, तो हमें बहुत ही अच्छा लगता था। काफ़ी दिनों से मैं खुद इनका फॉलोवर हूँ, फॉलो करता हूँ। तो आज हमारा सौभाग्य है कि हमें इनके स्टूडियो में आने का मौका मिला। और दोस्तों आज ये वीडियो बनाने का विशेष मुद्दा हमारा ये है कि दो कल, कल का न्यूज़ है भैया, कल एक न्यूज़ आया है भोजपुरी इंडस्ट्री में और बहुत ही खतरनाक न्यूज़ है।
हम्म,
हमको हालांकि शौक नहीं लगता है, कहे कि हम जानते हैं भोजपुरी से पूरा मतलब कि रूबरू हैं कि भोजपुरी में भैया कुछ हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, पता नहीं कि अगले घंटे का न्यूज़ हो जाएगा। लेकिन जो कल न्यूज़ सुने हम, उससे तो हमें भी थोड़ा शौक लगा बहुत ही। वो न्यूज़ आप भी जानते हैं शिल्पी राज जी के बारे में है। बहुत ही मतलब कि घटिया न्यूज़ है, क्या कहें, हमें अंदाज़ा भी नहीं था कि ऐसा कुछ हो सकता है। तो जब हमने देखा वो न्यूज़ और उसको जब वेरीफाई किए तब जाके हम हकीकत तक पहुंच पाए हैं। और आपको हम बताने जा रहे हैं दोस्तों कि ये बहुत ही घटिया किस्म का मतलब कि घटिया साजिश रचा जा रहा है हमारे शिल्पी राज जी जो हैं उनके खिलाफ। बहुत ही अच्छे कलाकार हैं, बहुत ही सुरीले गायक हैं दोस्तों, जिनके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं इस वीडियो में, वो किसी पहचान और नाम की मोहताज नहीं है, बल्कि यूपी बिहार की दिलों में धड़कती हैं और यूपी बिहार की दिलों में राज करती हैं, जिनका नाम है भोजपुरी सुपरस्टार गायिका शिल्पी राज। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने भी पिछले 24 घंटे में देखा होगा, सुना होगा कि उनके खिलाफ कितनी घटिया और कितनी गंदी साजिश की जा रही है। दोस्तों बहुत ही शर्म की बात है, बहुत ही शर्मसार बात है। हालांकि दोस्तों मैंने खुद इस उस वीडियो को जो बता रहे हैं कि शिल्पी राज का mms वायरल हुआ, वाह, हमने खुद दोस्तों उस वीडियो को वेरीफाई किया है, सर्च किया है, जगह जगह पे ढूंढा है, फिर जाके आपको बता रहे हैं कि ये 100% साजिश है, शिल्पी राज उसमें नहीं है, ना ही वो शिल्पी राज का वीडियो है।
आप सब जानते हैं शिल्पी राज ने आप पिछले दो सालों से क्या तरक्की की है, किस आसमान की ऊंचाइयों पे जा रही हैं, हुँ? वही उनकी जो तरक्की है ना, कुछ लोगों को रास नहीं आ रही है, बर्दाश्त नहीं हो रहा है, उनको डर लग रहा है कहीं जो हमारा ये ट्रेंडिंग जो चल रहा है ना, हमारी ट्रेंडिंग के जगह पे कोई और ना ट्रेंड करने लग जाए। समझ गए ना दोस्तों, कहते हैं समझदार के लिए इशारा काफ़ी होता है। तो हम किसी का नाम नहीं लेना चाहेंगे, इशारे में बताना चाहेंगे, लेकिन कोई भी हो, मेरे कहने का मतलब कोई भी हो मेरे भाई, ये गलत है यार। हर इंसान को हक है मतलब आगे बढ़ने का, हर इंसान को हक है कि मतलब मेहनत करे, उसके पास गुण है, लोग पसंद कर रहे हैं तो आगे बढ़ेगा ही। आप कैसे रोक सकते हो? और रोकोगे भी तो ऐसे इतनी घटिया हरकत करके, इतनी घटिया मतलब कि विचार, इतना घटिया नीति, बहुत ही शर्म की बात है। हाँ, अगर आप में दम है, आप अगर किसी को रोक सकते हो, अपने कला के दम पे रोको, अपने टैलेंट के दम पे रोको, ये तो कोई बात नहीं हुआ, बहुत ही शर्म की बात है। इसी तरह दोस्तों, पहले कुछ समय पहले वीडियो आया था, तो उसका क्या नाम है वो, त्रिशाकर मधु, उसका वीडियो वायरल हुआ था।
त्रिशाकर मधु।
चलिए मानते हैं हकीकत होगा, कुछ भी हो भगवान जाने, उससे हमको कोई लेना देना नहीं। लेकिन कहते हैं कोई तो साला हग दिया, वो तो है ही मतलब कि गंदा जो हग दिया, और वो साला कितना गंदा है जो उसका गुण को लेके सबको दिखा रहा है, ये देखो हगा, ये देखो हगा। हमारे कहने का मतलब ये है, कोई अगर इतना गलती कर दिया, मान लीजिए यार दुनिया में बहुत लोग हैं, बहुत प्रकार का है, लेकिन वो कैसे लोग हैं, तो उन्हीं को बोल रहा हूँ जो कल से गंद फैलाए हुए हैं यूट्यूब पे शिल्पी राज के खिलाफ, हैं कि वो ऐसी है वैसी है, और कोई नहीं गंद फैला रहे हैं। देख लीजिए, गिने हुए दो चार ही यूट्यूबर हैं, दो चार ही यूट्यूबर हैं जो कि शिल्पी राज के खिलाफ बक रहे हैं, बकवास कर रहे हैं। नहीं तो बाकी और यूट्यूबर भी हैं, उन्होंने भी संदेह दिखाया है, उन्होंने भी आशंका बताया है कि हो सकता है ओरिजिनल है, नहीं भी हो सकता है, हाँ? लेकिन कुछ साले इतने बेशरम दोगले किस्म के इंसान हैं जो कि पूरा सर्टिफिकेट के साथ, जैसे कि उस साला खुद जाके वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हो। <laughs> तो चलिए दोस्तों, विशेष हम नहीं बकैती करेंगे, का बोलें, ये बोलने लायक कोई विषय नहीं है, बहुत ही शर्म वाली बात है। सबके घर में माँ बहन बेटी है, वो भी हमारी यूपी बिहार की एक बेटी है, और मतलब कि एक प्रतिष्ठित बेटी है, प्रतिष्ठित, जिसने यूपी बिहार का प्रतिष्ठा जो है इंडिया लेवल पे ऊपर लेके आई है, जिसका नाम है शिल्पी राज। कौन नहीं जानता, विदेशों में भी जहाँ जहाँ भोजपुरी के दर्शक हैं वहाँ वहाँ उनकी आवाज़ जो है बजता है, उनका आवाज़ का रुतबा बोलता है। उसके खिलाफ इतनी गंदी साजिश, बहुत ही निंदनीय है भोजपुरी जगत के लिए, वो भी खासकर क्योंकि भोजपुरी जगत में बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे और प्रतिष्ठित लोग हैं। उनसे हमारा आग्रह है, निवेदन है कि कृपया आप लोग ही हैं, आप लोग थोड़ा प्रयास कीजिए, बोलिए, ताकि ऐसा कुछ ना हो। क्योंकि आप लोग चुप रहेंगे तो आज एक का हिम्मत हुआ है, कल दूसरा कोई और आके ऐसे ही किसी को बदनाम कर देगा, कुछ भी कर देगा। कहने का मतलब मेरा ये है कि गलत करने वाले से ज़्यादा गुनहगार जो होता है ना, गलती बर्दाश्त करने वाला है। ये जो ये सब हरकतें हैं ना, आप ये मत सोचिएगा कि शिल्पी राज के ऊपर है ये सब जो हरकतें, ये हमारी भोजपुरी इंडस्ट्री को बदनाम कर रही है। हमारी भोजपुरी जो है ना, भोजपुरी की संस्कृति, उसको बदनाम कर रही है। दूसरे लोगों के दूसरे कल्चर में हमारा क्या मैसेज जाएगा कि सर ऐसे ही हैं भोजपुरी वाले लोग, पहले तो गानों से ही बदनाम है ऑलरेडी, हैं कुछ टुच्चे लोगों के वजह से, और ऊपर से ऐसी ऐसी हरकतें जब जाएगी सामने दूसरी जगह पे, दूसरे प्रांत में, तो क्या कहेंगे कि भोजपुरी में ऐसे ही लोग हैं, कभी उसका वायरल होता है mms, कभी उसका होता है। तो ये चीज़ है, इसी चीज़ को रोकना है हमें। आप सबसे निवेदन है, आप सबसे प्रार्थना है कि इस चीज़ को बढ़ावा ना दें और ऐसा कोई हरकत करता है तो उसको भरपूर जवाब दें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे भैया। जो हमारा मैसेज था हमने अपने दोस्तों तक, हम अपने दर्शकों तक पहुंचा दिए हैं। और अंत में जाते जाते सिर्फ इतना ही कहेंगे कि हमारे बड़े भाई गुड्डू भैया जो हैं, ये भी काफ़ी समय से संघर्ष कर रहे हैं हमारी तरह, हम भी काफ़ी तरह काफ़ी समय से संघर्ष कर रहे हैं। तो बस आप सबका प्यार आशीर्वाद चाहिए, क्योंकि आप सबका प्यार आशीर्वाद मिलेगा तभी हमारा मनोबल जो है ना स्ट्रांग होगा, तभी हम आपके लिए कुछ बेहतर कर पाएंगे। तो कृपया अगर आप तक ये हमारी वीडियो गई हो, चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें उससे मतलब नहीं है। मतलब हमारा ये है कि ये जो शिल्पी राज जी को बदनाम किया जा रहा है, ये बहुत ही गलत किया जा रहा है। इस पे आप लोग ज़रूर आगे बढ़ चढ़ के विरोध करें इस चीज़ का और उन लोगों को सबक सिखाएं जो ये घटियागिरी करते हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में और भोजपुरी इंडस्ट्री को बदनाम करते हैं। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।